वो पूरे 40 घंटे मैं कमरे में बंद अपने कान पर हाथ रखे हुए सोच रही थी कि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है और कंटिन्यूस रैगिंग के चलते मैं फर्स्ट सेमेस्टर में फ़ेल हो गई। कि ये ड्यूटी करने से तो अच्छा है कि मरना बेहतर है। कि कोटा में क्यों इतने सुसाइड रेट्स बढ़ रहे हैं। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट या एस्पिरेंट ये वार्निंग साइन अपने अंदर देख सकता है तो तो मेरी जर्नी शुरू होती है एक बहुत ही छोटे से शहर रुड़की से, जहाँ पर मेरे फादर ने एक बहुत ही बड़ा सपना देखा कि वो अपनी सबसे बड़ी बेटी को बनाएंगे डॉक्टर। उस ख़ानदान की बेटी को जहाँ पर होश संभालते ही लड़की की शादी कर दी जाती थी। तो फिर क्या था, बारहवीं के बाद उस परिवार ने जो मुझे शाम के सात बजे बाहर तक नहीं निकलने देते थे, एक अनजान शहर कोटा में भेज दिया डॉक्टर की पढ़ाई करने के लिए। वहाँ पर मैं सहमी सी लड़की, भले ही मैं अपने शहर में ट्वेल्थ की टॉपर थी, लेकिन वहाँ जाकर देखा कि एनवायरनमेंट तो बिल्कुल अलग था। मेरे जैसे कई हज़ारों बच्चे थे। वहाँ पर हर एक महीने में दो बार टेस्ट हुआ करता था और टेस्ट के बाद ओपन सेशन होता था जिसमें हज़ारों बच्चों की भीड़ होती थी ऑडियंस में और सिर्फ नाममात्र 20 लोगों को मेडल दिया जाता था। बट फॉर्चुनेटली उन 20 बच्चों में मेरा नाम मोस्टली हुआ करता था। पर मैं सोचती थी कि वो हज़ारों बच्चे जो ऑडियंस में बैठ बैठते हैं उनको पूछने वाला तो कोई नहीं है। खैर, मैं आगे बढ़ी। मेरे मेरे कोटा की जर्नी में बहुत सारे हर्डल्स आए और मैं कहीं ना कहीं वो हज़ारों की भीड़ में खो अपने आप को खोया सा महसूस करने लगी। अब आता है वो दिन जिसका इंतज़ार मैं बचपन से कर रही थी। पहले ए I P M T हुआ करता था नीट यू जी के बजाय। तो उस दिन मैंने अपने आप को पूरी तरह प्रिपेयर किया कि मुझे आज अपना बेस्ट देना है। लेकिन unfortunately on the way to exam centre I lost my admit card और हम और मेरा भाई पूरे रास्ते एडमिट कार्ड ढूंढते रहे। पर जब हमने घड़ी देखा तो पता चला तो टाइम तो निकल ही गया है। किसी तरह जद्दोजहद कर कर हम अपने एग्ज़ाम सेंटर पहुंचते हैं, पूरे पंद्रह मिनट लेट। लेकिन वहाँ की इन्विजिलेटर एक फ़ीमेल थी, उन्हें शायद मुझ पे दया आ गई और उन्होंने मुझे एग्ज़ाम सेंटर में एंट्री अलाउ कर दी। मैंने अपने आप को काम और कंपोज रखा क्योंकि यही तो वो दिन था जिसके लिए मैं बचपन से इंतज़ार कर रही थी। और क्या था, मैंने इस एग्ज़ाम को क्रैक कर लिया और एक गवर्नमेंट सीट हासिल की। इस सीट को मिलने के बाद मैं जा पहुंची हज़ारों किलोमीटर दूर कलकत्ता शहर। लेकिन वहां जाकर लैंग्वेज डिफरेंसेस, कल्चरल बैरियर और कंटिन्यूस रैगिंग के चलते मैं फर्स्ट सेमेस्टर में फ़ेल हो गई। फेलियर क्या होता है वो ज़िंदगी में पहली बार पता चला। लेकिन कहते हैं ना, जब हिम्मत मददा तो मदद खुदा। और मैंने हर हर्डल्स पार कर दी और चार साल पढ़ाई करते कब गुजर गए पता नहीं चले। डॉक्टर की असल ज़िंदगी में कितनी परेशानियां होती है ये तो तब पता चला जब मैंने इंटर्नशिप में कदम रखा। मुझे आज भी वो काली रात याद है जिस दिन डॉक्टर्स की all over all over India strike हुई थी।
उस काली रात मैं सर्जरी इमरजेंसी में एज इंटर्न पोस्टेड थी। एक मरीज़ आता है रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट का, जिसको हेड इंजरी हुई थी अपने रिलेटिव्स के साथ। तो हम उसके असेसमेंट के बाद उसको सिटी स्कैन रूम भेजते हैं सिटी स्कैन के लिए, but unfortunately on the way वो पेशेंट मर जाता है। ठीक आधे घंटे बाद पंद्रह से बीस लोग, जवान लड़के, अलग अलग वेपन लिए, किसी के हाथ में लकड़ी, किसी के हाथ में रॉड, आते हैं emergency department, emergency surgery emergency, और जितने भी डॉक्टर ऑन द फ्लोर हैं उनको ब्रूटली अटैक करते हैं। तभी मेरे सीनियर, जिनके अंडर मैं एज इंटर्न पोस्टेड थी, उन्होंने तुरंत मुझे कहा कि तू भाग, ये जो इंस्ट्रूमेंट वाला कमरा है इसमें जाके अपने आप को अंदर लॉक कर ले। मैंने आओ देखा ना ताव, मैं अंदर घुसी और मैंने अपने आप को लॉक कर लिया। उसी पल उन चार लड़कों ने मेरे सीनियर को घेर लिया और बहुत ही ब्रूटली उनके एब्डोमेन पे बिना देखे जो उनके हाथ में आया, किताबें, टेबल, चेयर, रॉड, उनको पीटने लगे। और इसका रिजल्ट क्या हुआ कि उनको किडनी फेलियर हो गया, एक्यूट, वो एक्यूट किडनी इंजरी में चले गए और उनको आईसीयू में एडमिट कराना पड़े। वो पूरे चालीस घंटे मैं कमरे में बंद अपने कान पर हाथ रखे हुए सोच रही थी कि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। और मुझे वो आवाज़ें, वो चीखना चिल्लाना, मार पिटाई, मुझे लगा अब मैं नहीं बचूंगी। उन सर की जगह अगर मैं होती, पतली दुबली सी लड़की, तो शायद आज आप लोगों के सामने ना खड़ी होती। मुझे तब लगा कि दस पंद्रह साल जो मैं पढ़ाई करके आई हूँ, ये छः महीने बाद जो मुझे डॉक्टर का खिताब मिलने वाला है, क्या ये वर्थ इट है? मैं, मैंने सोचा कि मैं इस जर्नी को यहीं गिव अप कर देती हूँ। फिर मुझे किसी नेक शख्स ने याद दिलाया that with great power comes great responsibility, और उसने मुझे बताया कि अगर ऊपर भगवान है तो नीचे डॉक्टर है। और मुझे वो दिन याद दिलाया कि जब पहली बार मैंने एक बूढ़ी अम्मा का माथे पे स्टिच किया था, तब उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखकर फेरा और मुझे कहा तुम आगे बहुत तरक्की करोगे। मुझे वो लम्हे याद आए कि जब भी मैं इस गेट से बाहर निकलती थी तब गार्ड साहब मुझे सलाम ठोक कर बोलते थे, डॉक्टर साहब आइए। तो इस सब पॉजिटिविटी के साथ मुझे ये याद आया कि लाइफ में जब भी आपके साथ मुश्किल आए तो कभी शिकायत मत करिए, क्योंकि जो ऊपर बैठा है ना वो बहुत बड़ा डायरेक्टर है और वो सबसे कठिन परीक्षा अपने बेस्ट एक्टर को ही देता है। अब क्या था, फाइनली वो दिन आ गया जिसके लिए मैंने इतनी जद्दोजहद और मेहनत की थी। वो दिन जब मुझे डॉक्टर की उपाधि उपाधि मिलने वाली थी। मेरे पेरेंट्स का सीना गर्व से चौड़ा हो गया जब उन्होंने मुझे उस लिबास में देखा और मुझे देखा कि मैं हिपोक्रेट ओथ पढ़ रही हूँ। मुझे लगा लाइफ तो अब आसान हो जाएगी, अब मैंने सब कुछ अचीव कर लिया है, मुझे लगा मैं टॉप ऑफ द वर्ल्ड पहुंच गई हूँ। लेकिन पिक्चर तो अभी बाकी थी मेरे दोस्त। अब मेरी जर्नी का अब से सबसे बड़ा ट्विस्ट अभी बाकी था, उसका नाम है नीट पीजी। नीट पीजी एक ऐसा एग्ज़ाम है जो नीट यूजी से टेन टाइम्स ज़्यादा टफ है, जिसमें क्रीमेस्ट लेयर डॉक्टर्स की बैठती है। उस एग्ज़ाम को मैंने तीन बार क्रैक किया और दो ब्रांचेस छोड़ी। सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म मुझे तब झेलना पड़ा मैंने जब मैंने करोड़ों की सीट गायनी को छोड़ा।
मैं अपने फैमिली और फ्रेंड्स से इन्फ्लुएंस हो गई। उन्होंने मुझे ये तो बताया कि गायनी में जाने के बाद मुझे क्या मिलेगा, शोहरत, पैसा, रुपया, बट ये नहीं बताया कि मुझसे क्या छिन जाएगा। वो था मेरा चैन और सुकून। लेकिन जो मैं नहीं झेल पाई वो था मेंटल टॉर्चर। जब मेरे मेंटल पीस के साथ छेड़छाड़ की गई, मेरे सीनियर्स मेरे साथ एब्यूसिव लैंग्वेज, अपशब्द, इस तरह के वर्ड के साथ मेरे से इंटरैक्ट किया जाता था और अनफॉर्चुनेटली इस कल्चर को वहाँ पे नॉर्मलाइज किया जाता था। तब मुझे लगा कि ये ड्यूटी करने से तो अच्छा है कि मरना बेहतर है, तो इसलिए मैंने इस ब्रांच को छोड़ने का ठाना। बट मेरे इस डिसीजन के साथ कोई भी खुश नहीं था। मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स सबने मुझे छोड़ दिया जब मैंने इस ब्रांच को छोड़ा। मेरे पास ना पैसा था, ना करियर था, ना फैमिली थी। मुझे लगा जब मेरे पास कुछ बचा ही नहीं है तो मैं जीकर क्या करूँगी। मुझे ख्याल आने लगे कि there is no escape from this life, you have to end your life. I felt so worthless and hopeless. But जब मेरे जीवन की लौ बुझती दिखाई दी, तब एक रोशनी की किरण मुझे नजर आई। वो थी मेरे ऊपर वाला का सहारा, मेरे रिलीजियस बिलीव्स। उन्होंने मुझे बताया कि ये जर्नी तुमने खुद शुरू की थी तो ख़त्म भी तुम करोगी। तब मैं अपने पैरों पे खड़ी हुई और मैंने जाकर जॉब ज्वाइन की। मैंने पढ़ना शुरू किया और मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि mental health is above physical health and mental peace is the greatest treasure and there is no shame in sharing your story to all. इसलिए आज प्राउडली मैं आप सबके सामने खड़ी हूँ एज MD Psychiatrist. जब मैंने थर्ड टाइम एग्ज़ाम दिया NEET पीजी का और क्वालिफाई किया, तब मुझे ऑलमोस्ट सारी ब्रांचेस मिल रही थी, लेकिन फिर भी मैंने साइकेट्री जैसी ब्रांच को क्यों चूज़ किया? अब मैं आपको एज MD Psychiatrist एक मैसेज देना चाहूँगी सारे aspirant parents and coaching institutes को कि कोटा में क्यों इतने सुसाइड रेट्स बढ़ रहे हैं, क्यों 24 suicide rate in last 8 months क्यों बढ़ रहे हैं। इसका रीज़न जो मुझे एज MD, MD Psychiatrist समझ में आता है वो ये है कि जब एडोलेसेंट स्टेज में बच्चा अपना घर छोड़कर जाता है, उसके ऊपर दबाव होता है अपने आप को प्रूव करने का, एकेडमिक प्रेशर होता है, पीयर प्रेशर होता है और घर वालों का प्रेशर होता है कि तुमको अपने आप को साबित करना है। साइबर बुलिंग बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती है और फाइनेंशियल क्राइसिस, इस सब के चलते जब बच्चा रैंक, टेस्ट में रैंक नहीं ला पाता तो वो किससे शेयर करेगा? वो अपने पेरेंट्स से अपनी प्रॉब्लम शेयर करता है, पर पेरेंट्स उसको एक एक्सक्यूज़ का नाम दे देते हैं कि तुम एक एक्सक्यूज़ करा रहे हो क्योंकि तुम पढ़ना नहीं चाहते हो, और उल्टा उसको फोर्स करते हैं कि फलाना का बच्चा तो अच्छे नंबर ला रहा है, अच्छे रैंक ला रहा है, तुम क्यों नहीं ला पा रहे हो। तो ऐसी स्टेज में बच्चा अपने आप को होपलेस और, अ, महसूस करता है कि that there is no escape. उसको लगता है कि वो एक बर्डन है अपने पेरेंट्स के लिए, वो अपने माँ बाप को, अ, को साबित नहीं कर पाया कि वो कुछ कर सकता है। तो इस स्टेज में वो एक्सट्रीम स्टेप उठाता है। As a psychiatrist I want to tell you that suicide is not a sign of weakness but a cry for help.
And suicide can be prevented by looking into the warning sign when a child shows it for days and weeks. और ये वार्निंग साइन अगर पेरेंट्स, टीचर और स्टूडेंट खुद पहचान ले तो हम सुसाइड को बचा सकते हैं। ये वार्निंग साइन क्या है? ये वार्निंग साइन है वर्बल साइन। जब बच्चा बात करने लगे कि अब मुझे कुछ अंत नहीं दिखाई दे रहा, जब बच्चा बोले कि मैं अपनी लाइफ को ख़त्म करना चाहता हूँ, जब बच्चा वो ये बोले कि मैं एक बर्डन हूँ इस सोसाइटी पे और अपने पेरेंट्स पे, और उसको गिल्ट हो जैसे उसने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया, जब उसके व्यवहार में अंतर आने लगे, उसमें जो पहला उसका व्यवहार था वो बदल जाए, वो छोटी-छोटी बातों पे चिढ़ने लगे, बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स शो करे, उसके सोने में अंतर आ जाए, या तो वो बहुत ज़्यादा सोए या वो बिल्कुल पूरी रात जागे, उसके खाने पीने में अंतर आ जाए, या तो बहुत ज़्यादा खाए या बिल्कुल ना खाए, और वो तरीके ढूँढने लगे नेट पर, यूट्यूब पर सर्च करने लगे मरने के तरीके कि कैसे मैं अपनी लाइफ को पेनलेस, कैसे अपनी लाइफ को ख़त्म कर सकता हूँ। यहीं पर रोल आता है मीडिया का। मीडिया जब गलत तरीके से टीआरपी गेन करने के लिए डिफरेंट सुसाइड केसेस को सेंसेशनल हेडलाइंस बनाती है और बताती है कि किस तरीके से बच्चे की प्राइवेसी को हैम्पर करके कि कैसे उस बच्चे ने, फलाना बच्चे ने सुसाइड किया, तब बच्चे उस चीज़ को कॉपी करते हैं, जिसको मेडिकल टर्म्स में कहा जाता है कॉपी कैट सुसाइड। तो ये दिखाने के बजाय मीडिया का रोल ये होना चाहिए कि हम प्रमोट करें, कि इस mental health को प्रमोट करें और ये बताएं कि that there is treatment and there is alternative, other alternative to suicide. अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट या एस्पिरेंट ये वार्निंग साइन अपने अंदर देख सकता है तो घबराइए मत। या आपको कभी भी करंट बहुत ही सुसाइडल आइडिएशन आती है तब आपको क्या करना है, ऐसे में आपको अकेला नहीं रहना है, आपके नियरेस्ट जो भी कॉन्टैक्ट है उससे जाकर बात करिए। और अगर आपके आसपास कोई नहीं है तो आप सुसाइडल हेल्पलाइन नंबर को कांटेक्ट करिए या जो भी आपके नियरेस्ट और डियरेस्ट वन है उनसे बात करिए और उनको अपनी प्रॉब्लम बताइए। और अगर आप अपनी फैमिली या अपने फ्रेंड्स में सस्पेक्ट करते हैं कि इस तरह के लक्षण या वार्निंग साइन आ रहे हैं, तब आपको जाकर उनसे डायरेक्टली बात करना है एक रीअश्योरिंग टोन में और उनको काम करना है, उनको फील कराना है that help is there and with treatment your problem can be solved and there are other alternative as well. आप उनसे डायरेक्ट सवाल पूछिए बिना डरे, बिना हिचकिचाहट के कि क्या तुमको सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, क्योंकि इस तरीके से आप एक सुसाइड और एक नन्ही जान बचा सकते हैं। पेरेंट्स के लिए यहाँ पर मैं एक बहुत बड़ा मैसेज देना चाहूँगी कि हर बच्चा डिफरेंट होता है, हर बच्चे में काबिलियत होती है, उसकी वीकनेस होती है और उसकी स्ट्रेंथ होनी होती है। आपका काम उसको जब वो आपसे शेयर कर रहा है तो उसको एक्सक्यूजेस ना समझ के ये पहचानना है कि उसके अंदर उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसका टैलेंट क्या है और उसको आगे प्रमोट करना है।
अगर आप प्रेशराइज करते हैं अपने बच्चे को अपने डिज़ायर के लिए कि आप इंजीनियरिंग या मेडिकल ही करें, तो अब तो ये वही बात हुई कि आप एक मछली को बोल रहे हैं कि देखो ये तुम्हारा टेस्ट है कि तुम कितनी तेज़ी से एक पेड़ पर चढ़ सकती हो, इससे प्रूव होगा। लेकिन उससे तो मछली अपने आप को एक फेलियर ही मानेगी, क्योंकि आपने तो उसको एक ऐसी जगह झोंक दिया जो टैलेंट उसके अंदर है ही नहीं, जो जो टैलेंट ऊपर वाले ने उसको दिया ही नहीं है। तो इसलिए इसके बजाय आप अपने बच्चे के अंदर के टैलेंट को ढूंढें और उसको प्रमोट करें। Whenever you feel like giving up, just remember why you held on for so long. On the day of World Suicide Prevention Day 2023, the theme is Create Hope Through Actions. It gives us a very powerful and strong reminder to all of us that there is always an alternative to suicide.